Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ स्ट्रेटनिंग की वीडियो शेयर कर रही हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि घर पर ही आप स्ट्रेटनर से अपने बालों को किस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो गाइस, यहाँ पर स्ट्रेटनर आइकॉनिक का यूज़ किया है। आइकॉनिक का स्ट्रेटनर आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं और लोकल मार्केट स्टोर से भी बाय कर सकते हैं। तो स्ट्रेटनिंग करने के लिए सबसे पहले तो आपको सेक्शन बाय सेक्शन पतली पतली लेयर लेनी है। एक साथ आपको बहुत ज़्यादा बाल लेकर बालों को स्ट्रेट नहीं करना है। अगर आप बिल्कुल पतली पतली लेयर लेकर बालों को स्ट्रेट करेंगे ना इस तरह से टेल कॉम की टेल कॉम की हेल्प से, तो आपके बाल ना लॉन्ग टाइम तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे जब तक कि आप हेयर वॉश नहीं करेंगे। अगर आप चार दिन हेयर वॉश नहीं करेंगे तो चार दिन के लिए आपके बाल बिल्कुल ही स्ट्रेट रहेंगे। और स्ट्रेटनर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आइकॉनिक का स्ट्रेटनर है, प्रोफेशनल स्ट्रेटनर है। जब भी हम स्ट्रेटनिंग करते हैं तो हमारा स्ट्रेटनर जितना ज़्यादा अच्छा होगा उतने अच्छे ही हमें रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। और इस तरह से अगर आप ये वाला मेथड अगर आप यूज़ करेंगे ना तो आपको अपने बालों की बिल्कुल लुक बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी, बाल स्ट्रेट भी होंगे और बालों में शाइन भी बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से टेल कॉम की हेल्प से वो बालों को स्ट्रेट कर रहे हैं, बिल्कुल पतली पतली लेयर लेकर। इस तरह से अगर आप बालों को स्ट्रेट करेंगे तो आपके बाल बिल्कुल भी करली नहीं लगेंगे, बिल्कुल मुड़े हुए नहीं लगेंगे, कहीं पर बालों में बेंड नहीं आएगा और बालों की लुक बड़ी अच्छी आएगी। आप चाहे तो कोई हेयर स्टाइल भी बाद में कर सकते हैं या फिर हाफ कैचर लगाकर बालों को ओपन भी छोड़ सकते हैं, बड़े सुंदर आपके बाल लगेंगे। घर पर ही आप अपने बालों को स्ट्रेट कर सकते हैं, आपको किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत भी नहीं है। आप खुद अपने बालों को बड़ी अच्छी तरह से स्ट्रेट कर सकते हैं। अगर आप किसी की हेल्प लेना चाहते हैं तो भी आप स्ट्रेटनर का यूज़ बड़ी अच्छी तरह से घर पर ही कर सकते हैं। ये वाला स्ट्रेटनर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसके रिज़ल्ट बड़े अच्छे हैं, प्रोफेशनल स्ट्रेटनर है। ऑनलाइन भी आपको ईज़िली मिल जाएगा और लोकल मार्केट स्टोर से भी आप ईज़िली इसे बाई कर सकते हैं। इस तरह से स्ट्रेटनिंग करने में टाइम तो बहुत ज़्यादा लगता है, कम से कम एक घंटा तो आराम से लग जाता है, बट ये है कि रिज़ल्ट हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे वाले देखने को मिलते हैं। तो देखिए बालों को साथ में वो स्ट्रेच भी कर रहे हैं, थोड़ा सा बालों को स्ट्रेच करके फिर उन्होंने स्ट्रेटनर का यूज़ किया है। जब भी आप अपने बालों को स्ट्रेट करवाते हैं ना तो सबसे पहले तो आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। आप अच्छी तरह से हेयर वॉश कर लीजिए ताकि तीन चार दिन आपको ज़रूरत ना पड़े हेयर वॉश करने की। और दूसरा, आपके बालों में ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगा होना चाहिए, बिल्कुल ऑयल फ्री आपके बाल होने चाहिए और बालों में टैंगल्स भी नहीं होने चाहिए। स्ट्रेटनर करवाने से पहले अपने बालों पर अच्छी तरह से कॉम्बिंग कीजिए, सारे टैंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर लीजिए।
फिर आपकी जो स्ट्रेटनर आपने जो बाल स्ट्रेट करवाए हैं ना, उसकी लुक कितनी ज़्यादा अच्छी आएगी कि ऐसा फील होगा कि आपने रिबॉन्डिंग या स्मूथनिंग करवाई है, केराटिन करवाई है। स्मूथ स्ट्रेटनर का यूज़ करने से ना बाल तो डैमेज होते हैं, थोड़े बहुत तो बाल डैमेज होते हैं, बट इसके बाद आप अच्छी तरह से शैम्पू कीजिए, कंडीशनर का यूज़ कीजिए, सीरम लगाइए, ऑयलिंग अच्छी तरह से कीजिए, तो फिर बालों पर इतना ज़्यादा कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। जब हमें किसी पार्टी फंक्शन में जाना है या फिर कोई भी ओकेशन वगैरह पे जाना है या घर पर कोई फंक्शन है, तब आप अपने बालों को स्ट्रेट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसे इग्नोर ही कीजिए। जब आपको कोई ज़रूरत ही नहीं है तो ये ज़्यादा यूज़ करने से बाल डैमेज होते हैं। अगर आप मंथ में एक बार इसका यूज़ करते हैं या दो बार यूज़ करते हैं तो वो आपके बाल डैमेज नहीं होंगे। बट अगर आप बार बार हर बार बालों को स्ट्रेट करते हैं, स्ट्रेटनर का यूज़ करते हैं, तो उससे बालों में थोड़ा फ़र्क पड़ता है, बाल थोड़े डैमेज भी होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि टेलकॉम का टेलकॉम का यूज़ उन्होंने किस तरह से किया है, जिससे बालों की लुक देखिए कितनी अच्छी आ रही है और बालों में शाइन कितनी ज़्यादा अच्छी आ रही है। बिल्कुल मैंने क्लोज से आपको दिखाया है, बिल्कुल वीडियो को मैंने बिल्कुल भी फास्ट नहीं किया है, अच्छी तरह से क्लोज से मैंने आपको दिखाया है ताकि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। और, और अगर आप स्ट्रेटनर का यूज़ करना चाहते हैं, आपको इसका यूज़ करना नहीं आता, तो ये वीडियो देखकर आप स्ट्रेटनर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अपनी सिस्टर के किसी के भी बालों को स्ट्रेट करना है तो आप इजीली उसके बालों को स्ट्रेट कर सकते हैं। आप खुद के बालों को बड़ी अच्छी तरह से स्ट्रेट कर सकते हैं। मुझे पर्सनली स्ट्रेट बाल ज़्यादा अच्छे लगते हैं, करली बाल मुझे इतने ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं। स्ट्रेट बालों की लुक ही बड़ी अच्छी आती है। तो आप देख सकते हैं कि बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी है, फिर भी कितनी अच्छी तरह से उन्होंने सारे बालों को स्ट्रेट कर दिया है। स्कैल्प से थोड़ी दूर से ही हमें स्ट्रेटनर को यूज़ करना है, बिल्कुल स्कैल्प के पास आपको इसे नहीं लेकर जाना है। सबसे पहले अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लीजिए, टेंगल्स को रिमूव कर लीजिए, फिर आपको बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। स्ट्रेटनिंग करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि स्ट्रेटनर अच्छा वाला होना चाहिए। जितना अच्छा आपका स्ट्रेटनर होगा उतने ही ज़्यादा अच्छे वाले रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद आप फ्रेंच ब्रेड बनाएंगे ना तो बड़े ही सुंदर बाल लगते हैं, ब्रेड बड़ी अच्छी लगती है। एक लेयर पर कम से कम तीन से चार बार आपको स्ट्रेटनर का यूज़ करना है, फिर ही आपके बाल अच्छी तरह से स्ट्रेट होंगे।
पूरी स्ट्रेटनिंग करने में कम से कम एक घंटा तो आराम से लग ही जाता है। अगर आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट चाहिए, आप चाहते हैं कि मेरे बाल बिल्कुल स्ट्रेट लगे, अच्छी लुक आए, सिल्की लगे, शाइनी लगे, तो आपको टाइम तो काफ़ी लग जाएगा। और अगर आपको थोड़े बहुत ही बालों को स्ट्रेट करना है कि बस एक लुक अच्छी सी आ जाए, फिर आप थोड़ी जल्दी भी कर सकते हैं। पार्लर से अगर हम बालों को स्ट्रेट करवाने जाएं तो बहुत ज़्यादा चार्जेस हमें पे करने पड़ते हैं, तो आप घर पर ही इसका बड़ी अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। बहुत इजी है इसका यूज़ करना। इसका टेम्परेचर सेट करके आप इसे बड़ी अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.